नमस्कार सर्सेयकाल स्वाडिकाथ आदाब आप सभी का मैं पवन मिस्रा CEO इंडोथाई नियूज हमारे हेल्फ टॉक में स्वागत करता हूँ आज जैसा कि वेदों में बताया गया है पहला सुक निरोगी काया तो उसी को ध्यान में रखते हुए हमने इस शो का को डिजाइन किया हमने विस्वाद से डॉक्टर कमल जी से रिक्वेस्ट की और उन्होंने हमारे अनुरोध पे ये शो करने का के लिए अपनी स्विकारिता ही है जिसके बाद से हमने ये सो रखा हुआ है जैसा कि पहला आप लोग ने सो देखा जिसमें उन्होंने होलिस्टिक हेल्थ के बारे में आप सबको जानकारियां दी और उसके बाद से हमारे पास बहुत सारे अनुरोध है बहुत सारे मित्रों ने कहा कि आप इसमें इसको आगे भी continue रखें और आगे भी चलाते रहें उसी को ध्यान में रखते हुए हमने ये दूसरा अंख फिल लेके आए हुए हैं जो जिसका की है कि आपके मसूडों से या दातों से कौन-कौन सी बिमारिया जो की हो सकती है उसके बारे में आज डॉक्टर साफ बात करेंगे और डॉक्टर साफ का डॉक्टर साफ नमस्कार आपका हमारे सो में बहुत-बहुत स्वागत है नमस्कार पावन मुझे बहुत ही खुशी हो रही है कि इंडो थाई न्यूज चैनल के मार्यम से मैं सभी दर्शकों को अपने मंद की बात सेथ के प्रति बता सकता हूं ये सब आपका और आपकी टीम का मैं अभारी हूँ थैंक यू सो मच आल दे वियूर्स और इंडो थाई न्यूज और फॉंडर ऑफ इंडो थाई न्यूज चैनल मिस्टर पवन मिश्या धन्यवाद जी तो कुछ जैसे मुख के बारे में बहुत सारी बिमारियां हैं जो कि मुझ से संबंदित हैं तो कुछ पर थोड़ा सा उसका प्रकाश डालें क्या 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 बिमारियां हैं जो कि पर उससे पहले मैं कहना चाहूंगा हर कोई खुद को स्वस्त रखने के लिए कुछ ना कुछ करता है पर स्वस्त बही रहता है जो संतुनित अहार लेकर कसरत करता है यह कुछ लोग है खाना खाते हैं और उसके बाद कोई कसरत निंगारते कोई भ्याम नहीं करते तो वहां से अंदर बीमारी चुरू होते जो उमारे मुंह है मुंह के जरी हम ़ोजन करते हैं मुंह से ही हमारी बीमारीओं کا जो हमारे स्रीर के ऊपर इफेक्वेक्ट पड़ता है उस सुड़ों से जुड़ी बिमादिया एक साथ हमादे दिल को बहुत प्रभावित कहते हैं दिल पे उसका आसर पड़ता है और जो मौथ वेक्टिरिया जो मुख के किटारू है वो हमादे दिल पे प्रभाव डालते हैं क्या यह सच है अगर हम अपने मुख का ख्याल नहीं रख होती है झार जिसकी वेसे उसका एक्प्रेक्ट हमारे काड़ी को पर हुडते हैं अच्छा तो यह मतलब इसका देल पर प्रभाव पढ़ता है पढ़ता है हात और एक जो बहुत विमारी है आप भी diabetic मधुमें जिसे बोलते हैं हिंदी में इस बीमारी में हर एक मतलब मैं तो यह समझता हूँ हर एक दूसरे घर में मधुमें से पीडित लोग हैं तो इसमें diabetic के मरीज को क्या ग्या प्रशानिया आ सकती है मैं तो यह कहूँगा हर के लिए मेरा यह मैसेज है इस दोड़ती बागती जिन्दगी में तन और मन को निरोग किया जाए क्यों ना कुछ समय निकाल के योग किया जाए क्या बात है क्या बात है सही है तो से है के जब हमारा खान पीन सही है हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं और खाने को प्रॉपरी डायर्स नहीं कर पाते हैं और खाना खाने के बाद हम अपने मुख को साफ नहीं करते हैं उससे हमारे अंदर बिकार पैदा होते हैं और उसका एफेक्ट हमारे अलग अंगों को परूलता जैसे हमारा पंक्रियस उसको जो इंसुलेन बगारा बनानी होती है न वो ठीक रूप से वो काम नहीं कर पाता है योग का आपने कहा योग मैं भी मानता हूं कि बहुत अच्छी चीज है हम भी अपने इंडो थाई न्यूज के चैनल पे अपने विवर्स के लिए योग का कभी कभी बीच-बीच में प्रोग्राम लाते रहते हैं उसमें भी आपका गैडैन्स भी रहा हुआ है आपने कहा हुआ था और माश्टर संजीर चतुद्वदी जो की जाने-माने योग संस्थान के यहां पे चलाते हैं और उन्हों ने बिहार इसकूल ऐफ योगा से योग की सि है योग के अभी भी मैं उनसे ट्रेनिंग में दाइता हूं तो योग का मतलब हमादे जीमन में बड़ा अच्छा प्रभाव पड़ता है बिल्कुल जी शास्त्रों में कहा गया है योग से योगती रोग से मुक्ति क्या बाद सही है आप मैं मानता हूं इस संदर में कुछ और सवाल हैं जो कि हमादे दर्सक जानना चाहते हैं तो एक है हमने अक्सक डाक्टर से कहते सुना है पानी ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा पीए लेकिन उसके बाव जो ड्राइमाउथ मुह सूखने की समस्या जो होती है उससे बड़े दिक्क्त एहती है और उससे ड्राइमा जब हम प्रपर अपनी बोड़ी को हाइडरेट नहीं करते हैं बहुत रोग की आता है कि वह पाणी कम पीते हैं जब हम पानी पीएंगे तो हमारे मुख में कोई भी चीज रहेगी नहीं वह सीधी अंदर जाएगी तो हमारे अंदर ड्राइनस आजाती है तो उससे हमारी जीव लानी शुरू हो जाती है क्योंकि ड्राइनेस होने से ही आपकी बॉडी में से रफ्लेक्शन शुरू हो जाती है अभी जैसा कि कोरोना का समय चल रहा है और वैसे भी नॉर्मल भागदोड की जिंदगी में सबको इस्ट्रेस की एक बड़ी बहुत बड़ी समस्या रहती है तो इस्ट्रेस से कभी ना कभी को हर व्यक्ति मैं इन्कलूडिंग मैं तो समझता हूँ हर एक वOOOOOOOO है जो कि कभी ना कभी अपनी जीवन में इस्ट्रेस से एग दो 40 आत कहने ही बढ़ते हैं तो उसका क्या ओरल हेल्थ पर कोई परभाव पड़ता है इस्ट्रेस का दिखकर मैं आपको एक बाद बता हूं कि जैसे गरंटों में भी लिखा है जो जो दी से सोई रोग है रोग रहत मेरा सत्गुल योग हर इनसान किसी ना किसी तरह से किसी को काम के स्च्रेस expect किसी को अपने निर्वार के इस्ट थे उसाएफ Means पिष्ले पृष्छर में मैं पता है तो कि हमारा जो स्रीर ला हा हिए कैसे की थे काम करती है पहले है उदिखे है टांषिंदिट स्ट्रेश जिशिदी इंटेंशन और को अपने Crush को Ctrl सोने का, खाने का, अराम करने का समय सही नहीं होगा, तो अब थोड़े बहुत बिमार हो जाए, भी आर बिंग बंबार्डेट, हमारे उपर हर तरफ से बंबार्डमेंट हो रही है, प्रदूशन की, सौरी, मैं आपको इंट्रफ कर रहा हूँ, यह जो चार टी एटी बोले समय के ऐसा है कि जैसे मालो, सुवा, मैं आपको पूरी दिन बताता हूँ, रात को नौ से लेके, सुवा चार बे तक हमारे सेल, हमारी बोली को खुड रपेर करते हैं, लेकर होता क्या है कि हम देर से सोते हैं, नौ से लेकर के, ग्यारा बज़ तक हमारा लिवर डीटॉक्स क चाहिए, और कोई अच्छी किताब पढ़ते होना चाहिए, लाइट मुजिक सुनते होना चाहिए, जहां को भुवान का नाम सुनते होना चाहिए, अगर उस समय आप कोई होरर शो देखते हैं, जा ललाए जगड़े वाला शो देखते हैं, कि सास भी कभी बहुत ही, ऐसे ऐ तो उसका एफेक्ट आपकी लिवर की डीटॉक्स को पर पड़ेगा, ग्यारा से लेके एक बज़ तक हमारी कोलन डीटॉक्स करती है, हमें उस समय सॉंट स्लीप में होना चाहिए, एक से लेके तीन बज़ तक हमारी गॉल्व लडर जाए, वो डीटॉक्स करता है, हमें उस समय गहरी नीद में होना चाहिए, तीन से पांच के बीच में हमारे लंग्स डीटॉक्स करते हैं, तो जब लंग्स डीटॉक्स करते हैं, उस समय हमें उस समय हमें चाहिए कि भी अगर किसी को अस्तमी की प्रॉल्बम है, उसको खंसी हो रही है, खंसी का अटेक हो रहा है, उसको कोई मेडिसन दे करके नेचरल प्रसेस में इंट्रफियर न करें, यह एक नेचरल प्रसेस होने दें, और पांच और साथ के बीच में आपका पेट साफ होना चाहिए, साथ और नौ के बीच में आप ब्रेकफास्ट कर तो आप हमेशा हेल्दी रहेंगे तो टाइमिंग का हमारे बहुत इंपोर्टेंट है तो इसलिए मैंने बुला जब आपका खाने का अराम करने का और आपका ब्याम करने का समझ सही नहीं होगा तो आप थोड़े बहुत बिमार जरूर हो जाएंगे और दूसरी टी हमने बता ह गाड़ी हुआ धुआ दूसरे लोग स्मोक करते हैं तो उससे बचने के लिए एक तो आप अपनी इम्मूनिटी को स्ट्रॉंग रखें दूसर जैसे आप सुवा शावर लेते हैं नहाने के लिए जाते हैं अपने नाक के अंदर गाय का गी जा सरसो का तेल नाक के अंदर ल गोलते हैं तो टेंसन शेज जूजने के लिए आपको खाली एक ही है कि एक तो मेडिटेशन करना बहुत जरूरी है यह करेंगे आप डिसिप्लम में आ जाएंगे जब आप डिसिप्लम में आएंगे तो आपको जो डॉक्टर को यह असलाह देंगे आप उसको भी सही पर फा है रहें वह हमारे पुद्वजों की जो पद्दती थी अगर उसको फॉलो किया जाए जैसे वो लोग कहते थे तो हमें जो समस्यां आ रही है आज कल के जीवन में वह नहीं आएंगी जहां तक मैं समझ रहा हूं आपको सही है तो एक और जो कॉमन समस्या आज कल रही है चाह इसकी भी हवीट बहुत सारे लोगों को है हमारे कई प्रदेसों में इंडिया के यहां भी बहुत सारे लोगों को देखने में मिल जाता है तो इससे क्या कैसे मतलब छुटका रहा जा सकता है और इससे क्या इफेक्ट पड़ता हमारे दातों के बहुत ही बुरी आदत है लो तो उसके लिए क्या है कि जो लोग तमाकू का सेवन करते हैं तो उसमें मुसूरों में कैंसर होने की समावना बन जाती है मुसूरों में स्वेलिंग आएगी इंफ्लिमेशन आएगी आप खाना अच्छे से चियू नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमेशा है यह कहा गया है कि हमेशा के पाणि को खाओ रोकी को कैसे पियो एक वाइट को कम से कम आपने क μद ऐसे 30 वار है पाणी जब भी आपने पीने सिप करके गूंट गूंट करके पाणी पाणी मुह में बढ़ेगे और उसको मुह में होल्ड करके रखें। पाँच तक कॉंट करें बुवान का नाम लें उसके पाद उसको आप गल्व परें अंदर लेके जाएं तो वह पाणी ही आपके लिए एक अम्रित का काम करें तो जो लोग इस आदिस से नहीं छुट सकते तो उसके लिए हमारे पास स्ट्रीटमेंट है हम उनके इंडोक्राइ कर लो दो कुईच मों किउनके एक प्रोग्राम है तो इस का प्रोग्रान का नाम रखा था मैंने स्टार्ट जों टीव उसक कर ली ennyrp मेंपर्स सब को बता दो कि मैंने इस डेट को यह दारू गुटका यह तवाकु छोड़ना है यह अवाइट अल प्लेसिस जहां पर फ्रीक्वेंट यह सेवन हो रहा है ठीक है और रिमूब और स्मोकिंग और ड्रिंकिंग पार्टिकल्स फॉम ऑफिस और कार जब आपने यह प्रेशियों का यह है कि कुछ दिन छोड़ देते हैं फिर उसके बाद छोड़ने के बाद वाद से रिस्टार्ट हो जाता है उनका कई कई कैई को परेश्य में क्या है ना एको प्रेशर वर्क्स ऑन थ्री डेमेंशिन वाइप्रेसिंग प्रेसिंग दियाग्नोस दन भी क्रेशन उनके अपने हाध में तो आप उसको ठीक कर सकते आपने में ऎक दू बर हमारे पासा थे तो उनको हम रेडिलर वुशन को बटाなंड़ साहब से आप या तो हमादे कमेंक्स में कर सकते थे या तो इनका नंबर लाष्ट में हम अपने ऊस पर प्रेश्थ फिर आपको ऐसी आदतों से छुटकारा पाना हो तो और बाकी डॉक्टर साब explain कर देंगे अपने इसलिए एक और है दातों में पीलापन की समस्या जो दातों में पीलापन रहता है उसको उससे health mouth health पे या oral health पर क्या effect पड़ता है और यह मसूडों में जो सुजन की समस्या होती है जब हम तमाकू लेते हैं जब हम कोई medicines लेते हैं तो उससे हमारे दांतों में osteoprocess हो जाती है जिसकी जह हम कोई pain killers लेते हैं उसका effect उसके उपर होता है तो कोशिश करो कि आप medicine avoid करो तो कि जब आप कोई भी medicine लेते हो तो आपको दो बार recovery करनी पड़ती है पहले बार बिमारी से दूसरी बार द्वाईयों को side effects जी बहुत सबसे जुरूरी है कि जैसे आप mostly लोग क्या करते है रात को खाना खाया खाना खाके उन्होंने brush किया और सो गए जब आप पानी प्यों और अपनी ब्रेफास्ट के बाद ब्रश करो कुछ लोग सब्रश कर लेंगे ब्रेफास्ट करके अपने ऑफिस चल जाएंगे तो सुबह से लेके शाम तक वो खाना दातों में ही सड़ता रहता है और दूसरा कि जैसे प्राने लोग थे वो खाना खा चल के कुला करते हैं तो प्रेशर से जो अंदर हमारे दातों में छोटे-छोटे कन फसे होती है खाने के वो बाहर निकल जाते है प्रेशर से बहुत बढ़े यह एक गरवती महिलाओं में प्रेगनेंट लेडिज में अगर गम डिस जो मसूडों की समस्या होती है तो उन्हे तरह की सावधानिय किस तरह की सबसे पहले तो उनको अपने डातों की कम सथादों की कम से करनी कि शाद करनी चाहिए क्यूंकि उस समय क्या होता कि हान पी центр में में वड़ी तबदीलि आई होती है और कि हम उनकीं होते हूँर होती है प्लस उनकी यो तो कभी कभी खाना जल्दी जल्दी में खा लिया है, स्टेस्ट फुल होके खा लिया है, तो उसका इफेक्ट जो है, ओ प्रखता है, जिसकी वज़ए से कभी कभी उनके हाम्मोन इंबैनस होने से जो डिलिवरी प्रमेचर हो जाती है, बच्चेक ग्रोथ प्रपर नहीं हो पा उस से किस तरह बचा जा..? परादे लोग जब थे ना वो परादे चमाने में क्या करते थे कि दातन करते थे ने को पलब यद अच़ीछ च्वा देटे थे च्वा के उसको तना कर लेटे थे that agem्चा है कि रुट बरुष बन जाती थे कि ऐसे कम सिंद दिर में एक वार गरम पानी में फोटा साि Savick दो क्रूल उससे दाइमति पहुत रख गार्ण को अब ना गर्म खाना खाने के बाद थंदे पाने से और धंड़ा değ republican पाणी हैं ना प्यां possible का सम्द्यों आप के लिए जहर है तो आप उससे उसको जितना आप आवड कर सकते हैं उसको आप लोग की बहुत कोई समस्या हो कोई डॉक्टर साब से जाननी हो तो आप किलिए कमेंट वोक्स में लिखें तो मैं उसे वो समस्याओं का समाधान आपके सवालों के द्वादा आ पा सकते हैं परकि एक सवाल होद है डॉक्टर साब इस वक्त कोविट से सारी दुनिया लड़ दी है हर दिन नए नए चौकाने वाले लचड कुछ नया इस ट्रेंड कुछ कभी कुछ तो कोविट से ठीक होने वाले लोगों में भी कुछ साइड एफेक्ट्स पाये जाते हैं क क्या कोविट में हमारे टीथ में किस प्रकार के एफेक्ट होते हैं यह कोई समस्या होती है उसके बार कोविट के दुरान कि एक तो लोग कोई एक्सेसाइज नहीं कर पाते प्रोपली दूसरा उनको जो ध्वणया काड़े वड़ा दिया आते हैं बहुत गर्म होते हैं उसस कि इसे जाके हमारे पेट के अंदर विकार प्रदा होते हैं उन विकारों का रिफ्लैक्स हमारे बॉड़ी में आता है तो जिसमें उनके मूं का स्वाद बदल जाता है कुछ खाने को मन नहीं करता है तो मूं में मतलग के जैसे अनीजी फील करते हैं तो इसलिए वेतर है कि योस समय में पानी कोसा पानी लगातार पीते रहना चाहिए पानी में ययूर्ट रखले है काम पूरे बड़ी को इसका असर होता है एक और एक मैं समझता है एक पूरा एक पैकेज बता दिजिए जिसे स्वस्थ मसूडे स्वस्थ दांत के लिए क्या करना चाहिए जिसके जिसे हमारे चेहरों पर मुस्कान रहे दांत चमकते रहें तो उसका कोई उपाई बताई जिसे हम भी फॉलो कर सकें देखिए सबसे पहरे तो यही है कि आप जब सुबा उठते हैं सो उठके बिना ब्रश क पीने से वाइड करें आई सी जो ड्रिंक्स हैं उनको अवाइड करें और हबते में कम से कम एक बात आप फ्लॉस जुरूर करें और कम से कम तीन मीने में अपने डेंटिस्ट के पास विजिट करें जे और दांतों की देख रिक करना आपका एक प्राइम यह जूटी बन जात करते हैं तो इसके लिए आपको अपने दांतों का ख्याल इतने ही जुरूरी है जितने आप अपने बॉड़ी को नहा दो करके आप उसको अच्छे से सावन लगा कर मलके नहाते हैं उसको क्रीम लगा लगाते हैं तो ऐसे ही आपको अपने मुंग का भी ख्याल लखना जूर सब्सक्राइब करें दांतों में सदल ना हो और ब्रस को भी समय-sumय से बदल हो जैसी आपका उसके जो टीथ जो खा होते हैं जो घुज जाते हैं एटलेंस मैं सोचते हूं कि आपको महीने में गेंड़ महीने में ब्रस बदलेना चाहिए ज्यादा लंबा ब्रस रखें कि उसस तो खाली ऐसे रगड़ते हैं तो उसको अच्छी उप नीची ऐसे करना चाहिए ताकि जो दांतों के बीच कुछ फसा हुआ वो निकल जाए ऐसा है पर मन प्राणे लोग कहां ब्रश करते थे मुझे पता हम जब छोटे होते थे हम लोग कोईला और नमक उसको मिला करके दांत कोईला और नमक को किसी ने रगड़ लिया तो वह बड़ी प्रावलम हो जानी है नाजिक हो गया है नहीं डॉक्तर साहब ने बहुत सारी इंफॉर्मेशन दी और मैं समझता हूं इस सारे इंफॉर्मेशन में बहुत सारी चीजह ऐसी हैं जिससे कि हम अपने डेली लाइफ क को बहुत सही कर सकते हैं और दातों की जो समस्या है उससे निजात पा सकते हैं तो बाकी आप लोगों के अगर कोई सवाल है मैं एक बार देख लेता हूं हमारे एक सवाल आए हूँ है डाक्टर साथ है कि जब वो सुभर उठते हैं तो उनक Спास्वा दातों में बहुत दर्द महसूस होता है और गम्स्रेशन में उसमें दातों में दर्द राए दातों मैं फिल दर्द का एहसास होता है जब वो काटते हैं या कुछ भी खाते हैं तो उसमें उसमें समस्या होती है इसका क्या तो उनको चाहिए कि रात को सुने से पहले गरम पानी में नमक डाल करके कम से पांच मिन्ट के लिए कुला करते रहें जी तो यह एक हफ्ता करेंगे तो एक हफ्ते में को एक जैसे फालो करते रहें साथ साथ तो बाकी और कोई सवाल भी डॉक्टर साब आप नेक्स्ट जो हमारे प्रोग्राम है वो अगले हपते फिर इसी टाइम पर दो बजे आएगा और उसका विसे हम आपको पहले बता देंगे और इसी तरह हम आपके सवालों के साथ में जवाब लेके आते रहेंगे बाकी आपका कोई सवाल हो तो डॉक्टर कमल जी स्क्रीन पर दिये गए वे नंबर पर आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं या हमारे इसमें आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में लिखके आपके साथे सवा का जवाब डॉक्टर कमल जी जी जवाब दिया जाएगा धन्यवाद नमस्कार मैं अभारी हूं आप सब का कि आपने लोगों की सिहत का इतना ख्याल रख रहे हो और हमारा भी फर्ज बनता है कि हम अपनी जो गाइडलाइंस दे करके एक निरोग और खुशाल समाज बनाने में अपना योगदान डाल सकें और मेरी सबसे यही प्रार्थना है कि आप अपना और अपनों के ख्याल रखें मुस्काते रहें अपने लिए और अपनों के लिए धन्यवाद धन्यवाद डॉक्टर साब नमस्कार झाल सकते लिए और श्रार्थना अपने लिए और क्रशिए वांपने ट्राथना टाम से कर्या अपनों के लिए धन्यवाद और रहें जापने यहादाने हड़ता अपने आपने हैं। झाल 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 झाल